आप बिहार के नजरिए से देखें, दस बरस कांग्रेस की यूपीए की सरकार थी, तब भी बिहार देश का सबसे गरीब और पिछड़ा राज्य था, तब भी यहाँ के बच्चे पलायन और मजदूरी के लिए मजबूर थे। और जब आज दस बरस से नरेंद्र मोदी जी की सरकार है तो भी बिहार के लोगों की वही दशा है। आज भी हमारे बच्चों को, बिहार के बच्चों को पलायन ही करना है, आज भी यहाँ पर फैक्ट्री नहीं है, आज भी यहाँ पढ़ने की व्यवस्था नहीं है। और इसमें मैं अपना प्रयास भी जोड़ता हूँ। मैंने 2015 में यहाँ महागठबंधन की मदद की, उनको जिताया, उसके बावजूद बिहार में सुधार नहीं हुआ। तो कहीं ना कहीं हम लोगों को ये सीखने समझने की जरूरत है कि सिर्फ दलों के बनने से, जीतने से, हारने से ये परिस्थिति नहीं बदलेगी। उसको हम लोग को जड़ तक पहुंचना होगा, समाज में उतर के प्रयास करना होगा। और इसी नजरिए से मैं प्रयास कर रहा हूं अपने जीवन के दो साल, तीन साल, पांच साल, जितना भी समय लगे, मैंने अपना घर, परिवार, काम धाम, दोस्त मित्र, जो भी मेरा था सब कुछ छोड़कर करीब करीब दो साल से मैं यहाँ रह रहा हूँ और मैं पूरी तरीके से संकल्पित हूँ। मेरे जीवन की प्राथमिकता बिहार में एक बेहतर व्यवस्था बनाना है और इसके लिए जो कुछ भी करना पड़ेगा वो सब करेंगे।